हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए ABPLIVE ऐप।
दशकों तक चले विवाद और संघर्ष के बाद अयोध्या में भव्य Ram Mandir निर्माण का रास्ता प्रशस्त हो चुका है। 5 अगस्त को प्रधानमंत्री narendra modi खुद Ram Mandir का शिलान्यास करने अयोध्या आएंगे और इस पूरी लड़ाई में एक अग्रणी भूमिका रही है Vinay katiyar की, जिन्होंने पूरे आंदोलन में अपनी बड़ी भूमिका रखी, पूरे आंदोलन में साथ-साथ रहे और लड़ाई लड़ी। और आज इस वक्त Vinay katiyar हमारे साथ में हैं, उनसे बात करेंगे। विनय जी, पहली प्रतिक्रिया क्या है?
सुखद अनुभव, सुखद क्षण है। पांच तारीख का हमारे देश का प्रधानमंत्री शिला पूजन करने आ रहा है, भूमि पूजन करने आ रहा है। इसलिए इसे सुखद और स्थिति कुछ हो नहीं सकती, और वो भी राम के मंदिर का। narendra modi जी आ रहे हैं अयोध्या, पूरी उनकी अयोध्या पूरा उनका स्वागत करेगा और बढ़िया कार्यक्रम होगा। कोरोना चल रहा है, कोरोना के कारण से जो भव्य दिव्य और होना चाहिए वो नहीं हो पाएगा, लेकिन अयोध्या पूरी सजाई जा रही है। दीप, दीपक जलेंगे, झंडे लगेंगे, मकान एक रंग में रंगे जाएंगे, ये सब हो रहा है। तो पूरी अयोध्या सज रही है और मैं समझता हूं बहुत जगह इसी प्रकार का झंडे लगा करके लोग खुशी का इजहार करेंगे।
विनय जी, आप तो पूरे आंदोलन में शरीक रहे हैं। हमें 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे के दिन के बारे में थोड़ा सा बताइए, कितना चुनौतीपूर्ण दिन था वो?
ये अचानक घटना घटित हुई है वो, और छह दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को कोई ऐसी बात नहीं थी, लेकिन लोगों का जोश खरोश आ गया। सोचा होगा कि ये ढांचा गुस्से का प्रतीक हो गया था, सब लोगों को लगता था इसको हटना चाहिए, हटना चाहिए। अब नौजवानों को कौन रोके? उनके मन में आया ये गुलामी की प्रतीक है, हटा दिया। और उस पर क्या कह सकते हैं हम?
अच्छा, जो ढांचा गिराया गया तो उसमें कुछ लोगों की, आपकी ही पार्टी के लोगों की प्रतिक्रिया है कि अगर आज ढांचा खड़ा होता तो शायद कोर्ट में ये फैसला ना हुआ होता जो आज Ram Mandir के पक्ष में हुआ है।
नहीं, मैं इस पर टिप्पणी नहीं करूंगा। और जो हुआ अच्छा हुआ, जो होगा वो भी अच्छा होगा, नहीं होता तब भी अच्छा था, सब अच्छा ही था।
अयोध्या तो भव्यमान Ram Mandir बनाने के लिए तैयार हो रही है, लेकिन आप लोग शुरू से ही कहते रहे हैं अयोध्या, काशी और मथुरा, तो अब क्या काशी और मथुरा का नंबर आने वाला है?
विचार करेंगे पहले कहाँ जाएं, सबके साथ विचार करेंगे। हर स्थान की अलग अलग परिस्थितियां हैं, अलग अलग सोच, अलग अलग सोच है, तो देखा जाएगा। अभी सबके साथ बैठेंगे, विचार करेंगे। कोई ये काम ऐसे आसान नहीं होते हैं, बड़ी कठिनाई से सब चीजें आगे बढ़ती हैं।
विरोधी दलों का कहना है कि उनको शिलान्यास कार्यक्रम में नहीं बुलाया गया, नाराजगी है, क्या कहेंगे इस पर?
आप विरोधी विरोध करने के लिए विरोधी हैं, बाकी कोई मतलब नहीं। प्रधानमंत्री जी कोरोना के कारण से एक निश्चित संख्या में, कम ही संख्या में कार्यक्रम करना चाहते हैं, तो वो उतनी संख्या में होने वाला है कार्यक्रम। हम अधिक लोगों को बुला नहीं सकते थे। अभी जिन परिवारों के लोग शहीद हो गए उनको भी नहीं बुलाया गया। तो ये कार्यक्रम संख्यात्मक न होकर के थोड़ी सी कम लिमिटेड संख्या में कार्यक्रम किया जा रहा है, लेकिन प्रधानमंत्री शिला प्रधानमंत्री शिलादान कर रहे हैं, इसीलिए उसका संदेश सब जगह जाए, तो वो अयोध्या की व्यापक तैयारी हो रही है।
अच्छा, इस पूरी जो आज स्थिति उत्पन्न हुई है, Ram Mandir बनने जा रहा है, इस पूरे जो लड़ाई है और जो आंदोलन चला है, उसमें अगर किसी एक व्यक्ति को श्रेय देना होगा तो किसको देंगे?
एक व्यक्ति का श्रेय नहीं है, बहुत सारे कारसेवकों का श्रेय है, सबने मिलके किया है, किसी एक को श्रेय देने की जरूरत नहीं है। इसको बांटिए नहीं और एक सामूहिकता का परिचय दीजिए। ढांचा गिरा, किसने सोचा था? लोग आए, गिराकर चले गए, कौन आए, क्या आए, क्या मालूम, सब हुआ ठीक।
प्रधानमंत्री मोदी के शिलान्यास कार्यक्रम में आने को लेकर भी कुछ लोग सवाल खड़े कर रहे हैं। उनका कहना है कि प्रधानमंत्री देश का होता है, एक धर्म का नहीं होता। एक धर्मस्थल पर जाकर के पूजा करना उचित नहीं मानते हैं। साथ ही साथ जो जिस तरह से प्रसारण की तैयारियां हो रही हैं उस पर भी कुछ लोग सवाल खड़े कर रहे हैं।
किसने कहा कि पूजन, किसने कहा कि पूजन नहीं होता? प्रधानमंत्री को इंदिरा गांधी जाती नहीं कि नहीं जाती नहीं? पंडित जवाहरलाल नेहरू जाते रहे कि नहीं जाते रहे? राजीव गांधी जाते रहे कि नहीं जाते रहे? नरसिंहा राव जाते रहे कि नहीं जाते रहे? ये सब तमाम नेता धार्मिक स्थानों पर गए हैं, पूजा किया है, सबने किया है, अपने अपने ढंग से किया है। चुनाव आता है तो सब जाकर मत्था टेकते हैं।
राहुल गांधी सब जगह जाकर के मत्था टेक रहे थे चुनाव में। ये सब बकवास है।
बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो Vinay Katiyar थे जिनका साफ तौर पर यह कहना है कि जो अयोध्या में अगर भगवान प्रधानमंत्री narendra modi जाते हैं तो उसमें कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि पूर्व में भी कई प्रधानमंत्री धर्मस्थलों पर गए हैं। अयोध्या का लक्ष्य बता रहे हैं पूरा हो गया, इसके बाद काशी और मथुरा का लक्ष्य बनाया जाएगा, जिसके लिए एक व्यापक रूपरेखा भी तैयार की जाएगी। कैमरामैन फैसल के साथ Sanjay Tripathi, ABP news, Lucknow.
ABP news आपको रखे आगे।